हेलो गाइस तो आज के इस वीडियो में हम क्लोज्ड साइकिल ओटीसी सिस्टम के बारे में लर्न करेंगे। तो बेसिकली ओटीसी सिस्टम जो क्लोज होती है, उनको एंडरसन साइकिल भी कई एग्जाम में एज ए क्वेश्चन पूछी गई है। तो ये यहाँ पे नाम है, वो हमें याद रखना है। एंड जो क्लोज साइकिल ओटीसी सिस्टम है, वो एकदम सिंपल एंड जो आसान होती है इस तरह से है। हम बेसिकली इस सिस्टम को जानते ही है और ये साइकिल को। तो यहाँ पे दर्शाया है कि नीचे जो ओशन की सरफेस एंड ओशन की डेप्थ होती है, वो दोनों लेयर को और उनके बीच का मिनिमम लेवल एंड जो डिस्टेंस होता है वो वन किलोमीटर का होना चाहिए। तो बाद में यहाँ पे जो उनकी ओशन सरफेस होती है मेन, वहाँ से हॉट वाटर जो पंप से थ्रू बॉयलर में आता है। तो बॉयलर में हमें पता ही है कि वाटर टू जो वेपर में कन्वर्ट होता है वो प्रोसीजर यहाँ पे होती है पाइप से थ्रू। तो यहाँ पे वाटर सरफेस आता है बॉयलर में। बाद में जो यहाँ पे एक प्रकार से बॉयलर है वो हीट एक्सचेंजर जैसा काम करता है एंड वहाँ से जो वेपर आती है वो फ्रीऑन वायु के रूप में आती है एंड बाद में वो टरबाइन में जाती है। तो यहाँ पे जो वाटर वेपर टू लिक्विड हो गया यहाँ पे हमारा बॉयलर में से, तो वो डायरेक्टली टरबाइन में आ जाता है अब। एंड बाद में टरबाइन में क्या होता है तो कि एक सर्कुलर मोशन होती है वेंस की और उनमें जो स्टीम होती है यानी कि वेपर वो डायरेक्टली अथड़ाती है एंड बाद में वो है एक रोटेशन मूवमेंट आता है और जो उनके थ्रू एक पाइप जुड़ा होता है जो एक जनरेटर के साथ जुड़ा होता है टरबाइन एंड जनरेटर। तो उन दोनों में जो मोशन होती है जनरेटर में भी, तो वो एक इलेक्ट्रिसिटी के रूप में हम एज ए आउटपुट ले सकते हैं। बाद में यहाँ पे दर्शाया है। एंड बाद में जो एग्जॉस्ट होती है वाटर वेपर की, वो हम यहाँ पे कंडेंसर यानी कि हीट एक्सचेंजर टू में हम यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि वाटर वेपर टू लिक्विड में कन्वर्ट होता है, कंडेंसर का जो मेन यूज़ है वो है। तो यहाँ पे हमें कूल वाटर चाहिए, तो जो हमारी वेपर आई है वो यहाँ पे कंडेंस हो जाए। तो ये जो मेन यहाँ पे पाइप दिखाया है वो यहाँ से कोल्ड वाटर यानी कि डेप्थ वाटर है, वहाँ से हम कूल वाटर को एज ए इनपुट लेते हैं कंडेंसर में। एंड बाद में है वो यहाँ पे हॉट वाटर होता है, वहाँ पे यहाँ आउटपुट में छोड़ देते हैं। तो इस तरह से जो वाटर वेपर टू जो होता है लिक्विड, वो यहाँ पे हम प्रोसीजर में यूज़ करते हैं। एंड बाद में जो इनका लिक्विड होता है वो हम यहाँ पे बॉयलर में हॉट होता है, वो यहाँ पे बॉयलर में हम यूज़ कर सकते हैं। तो डायरेक्टली यहाँ पे बॉयलर में जो हॉट वाटर होता है वो हमें कम चाहिए यहाँ से, तो इस तरह से इनकी एफिशिएंसी हम बढ़ा सकते हैं। तो बेसिकली एक इजी सिस्टम है एंड कई सारी एग्जाम में पूछे गए भी क्वेश्चन है, तो ये याद रखना है। And close cycle OTC system को एंडरसन साइकिल बोलते हैं, वो एक मेन जो बात है वो इस टॉपिक की है। तो इस तरह से एग्जाम में पूछे जाते हैं।